जार्कन के मुखे मंत्री हेमंत सोरेन जिकात जार्कन वास्यों के नाम संदेश इन्होंने सपस्ट निर्देश दे दिया है कि सभी प्रकार के शिक्षन संस्तान पुर्णता बंद रहेंगे चाहे वह कोचिंग हो अत्वा विध्याले युनिवर्स्टी हो या आई टी आई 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 आगनवाडी हो या होस्ट सभी शिक्षन संस्तान बंद रहेंगे शादी में 200 व्यक्तियों के शामिल होने के जो आदेश दिया गया था वह भी घटाकर 50 व्यक्तियों की संख्या निर्धारित कर दी गई है इस्तिती को ध्यान में रखकर कई महत्पूर्ण बिचार कई सुझाओं हमारे विपक्त के साथियों के तरब से आया है और मौजूदा हालात को ध्यान में रखकर सरकार ने कुछ प्राथमिक देने प्राथमिक रस्तर पर एकुछ नेने लिया है जो हम आपको बताना चाहते हैं जो राज में जो वास्तविक इस्तिती है वो लगभग आप सब लोग अपने एर्दियत अपने मुहले में चीजों को आप लोग महसूस कर रहे हैं देख रहे हैं हम अपने सिमित संसादनों के माद्यम से विबस्ताओं को सुदेड करते हुए और मजबुती से लोगों के स्वास्त लाब कैसे हम देपाएं इस विशे पर हम लोग लगातार प्रयासरत हैं पूरे राज में जीले अस्तर पर ऑक्षिजन युक्त बेट का उपलब्द कराना राज में आत्मरक्षक दवाओं की उपलब्दता के लिए लगातार प्रयास करना राज के परमुख शहरों में हमारे मुख्य मेडिकल कॉलेज में रिसेच सेंटर में बेडों की संख्या बढ़ाना हम लोग ने सुनिशित कर लिया है लेकिन जैसे जैसे बेड़ें बढ़ रही है वैसे वैसे अकुपेशन भी बहुत तेजी से हो रहा है बहुत तेजी से लोग उन रिक्त जगहों को भर रहे है इसका मतलब कि यहाँ पर अभी संकरमन की स्थितित में गती में कमी नहीं आई है अब यह गती कब तक रहेजी यह कहपायना बड़ा मुश्किल है फिर भी हम लोगों ने इस संकरमन को थोड़ा इसका जो रफतार है उसमें कमी करने के लिए जो इन लोगों जो हम लोग का इस संकरमन का जो चेन है उसको ब्रेक करने का कुछ हम लोगों ने प्राथमिक अस्तर पर नेने लिया है जैसे कि अभी ये नेने लिया गया है कि सभी स्कूलें अब बंध होंगी, सभी कॉलेजेश बंध होंगे, सभी कोचिंग संस्थाएं बंध होंगी, सभी ट्रेनिंग संस्थाएं बंध होंगी, सभी आइटी आई बंध होंगे, सभी आंगनबारी केंदरें बंध होंगे साधीक के कारिकरम में अधिकतम संख्या जो 200 रखे गई थी उसको घटा कर 50 कर दिया गया है 50 से अधिक लोगों की संख्या ना बढ़ाएं ये हम लोगों का आगरह होगा और राज में होने वाली अगामी जितने भी परिक्षाएं हैं किसी भी अस्तर की स्कूल के हों कॉलेज के हों इंट्रेंस हों या फिर किसी भी सस्तागत परिक्षाएं हैं सबी परिक्षाओं को अगले आदेस तक रद किया जाता है और हम लोग फिर इन विसेओं पर एक माह के उपरांत इसकी समख्षा करेंगे फिर आगे का नेने लिया जाएगा और विसेश प्रहसिती में समय समय पर सरकार द्वारा और भी नेने लिये जा सकते हैं जो राज हित में यहाँ के लोगों के हित में हो यहाँ के इस संकर्मन को कंट्रोल करने के हित में हो इसलिए आप सब लोगों से आग रहा है हमारा कि इस संकर्मन को बहुत हलके में ना ले पहले के संकर्मन से ये अभी के संकर्मन के घातक रूप में हम लोग के सामने आ रहा है जहां बच्चे, बुढे, नौजवान सभी लोग इसके लपेट में आ रहे हैं इसलिए सभी विसेश का नौजवानों से मेरा आग रहा है तोड़ी दिनों के लिए हम लोग अपने मौज मस्तियों को अपने चीजों को बंद करें इधर उदर बेबज़ा घुमना बंद करें ताकि इसका जो चेन रियक्शन है इसमें ठहरा हुआ इसमें रुकावट हो नहीं तो बहुत मुश्किले होंगी चीजों को हालात को संभाल और यह मान के चलें कि जिससे भी आप मिलते हैं वो अगला करोना संक्रमीत है और इसी सोच के साथ आप अपने कदमों को आगे बढ़ाएं अगर कोई अगला संक्रमीत है आप उससे संक्रमीत होंगे आपके पूरे परिवार आपके बाल बच्चे आपके जितने भी रिस्ते कोई भी सहर में ना घुमें और जो भी आवशकता अनुसार कोई भी निकलते हैं विशेश परिस्टी पे आप निकल सकते हैं लेकिन मुझ में मास जरूर लगाएं लोगों से दूरियां जरूरा जितना अधिकत्रम आप बना सकते हों उतना बना के रखें भीड के जुन में बिल्कुल ना रहे, यह हम लोग कागरा होगा